हेलो नमस्ते सस्त्रियकाल अस्सलाम वालेकुम स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल सिनेमा ग्राफिक्स में और आज मैं हाजिर हूँ एक नई मूवी की एक्स्प्लेनेशन लेकर जिसका नाम है एक्स्ट्रेक्शन ये एक एक्शन ठ्रेलर मूवी है जो कि 24 एपरल 2020 को रिलीज हुई थी इसकी IMDB रेटिंग है 6.7 आउट अफ 10 और इसके डिरेक्टर का नाम है सैम हार्गेव तो एक्स्प्लेनेशन से पहले हम इसके कुछ इंपॉर्टेन्ट के बारे में जान लेते हैं सबसे पहला केरेक्टर है टाइलर रेक जो की एक ब्लैक मार्केट मरसि और उसके बेटे का नाम था ओवी महाजन जूनियर अगले केरेक्टर है साजु राउ जो की ओवी के घर का सिक्योरिटी इंचास था और लास्ट केरेक्टर है आमेरासिल जो की बांगला देश का ड्रग कोटर था यह एक एक्शन फ्लीक मूवी है और इसके एक्शन काफी ध पॉर्णिंग दे देती हूं क्योंकि यह मूवी काफी पॉपिलर है और काफी अच्छी मूवी है इसलिए आपको पहले मूवी देखनी चाहिए उसके बाद ही एक्स्प्लेशन सुननी चाहिए क्योंकि इसका एंड काफी मिस्टीरियस होता है उसमें पता नहीं चल पाता द बारे में सोच रहा था उसका पास्ट हमें काफी धुंदला दिखाया जाता है कुछ भी क्लियर नहीं था वो अपने बेटे के बारे में सोच रहा था जो कि 6 साल की उम्र में कैंसर की वज़े से मर गया था और उसकी इस हालत में टाइलर उसके साथ नहीं था क्योंकि वो ये situation face नहीं कर पा रहा था वो अपने किसी operation में busy था जहां से वो बचकर वापस आ जाता है और अब हम देखते हैं कि उसकी married life भी कुछ अच्छी नहीं चल रही थी उसकी wife से वो अलग हो चुका था और उसका आधा time शराब में जाता था वो कोई ऐसा mission चाहता था अपने बेटे की मौत के बाद जिससे वो जिन्दा बचकर वापस ना आ सके और अपने missions में वो अब military capabilities को भी use करता था जैसा mission टाइलर चाहता था वैसा ही mission निक खानों से लाकर देती है मतलब ओमी महाजन सीनियर के जंग चिड़ी रहती थी क्योंकि दोनों ही drug quarter थे और आमिर चाहता था कि इंडिया में भी उसके drug supply हो लेकिन ओमी महाजन की वज़े से ऐसा नहीं हो पा रहा था इसलिए उसने उसके बेटे को kidnap किया था ताकि वो उसे blackmail करके अपनी मनकी करा सके लेकिन नेक खान टाइलर से कहती है कि तुम्हें इस mission पे drink करके नहीं आना है और टाइलर उसकी बात मानता भी है जो ओमी सीनियर होता है वो इस वक्त तिहार जेल में बन था मुंबई में लेकिन उसका इतना पावर था कि वो बैठे बैठे भी किसी को मरवा सकता था अब हमें सर्जू को दिखाया जाता है जो कि इंचार्ज सेक्योरिटी आफिसर था ओमी के घर का और उसके रहते हुए उसका बेटा किडनाप हो चुका था इसलिए अब उस पर सारी जिमेदारी थी सब कुछ ठीक करने के लिए उसकी एक फैमिली थी जिसमें वो अपने बेटे को काफी प्यार करता था और वो जानता था कि अगर उसने सब कुछ ठीक नहीं किया तो ओमी उसके बेटे को भी मार डालेगा और उसकी पूरी फैमिली को मार डालेगा इसलिए अब वो डिसाइड करता है कि वो बांगला देश जाकर ओवी को घर लेकर आएगा वो अपनी वाइफ से कहता है कि अगर बारा गंटे तक मैंने तुम्हें कॉल नहीं किया तो यहां से बेटे को लेकर गायब हो जाना और पैसे भी ले जाना जो कि उसने उन दोनों के लिए रखे हुए थे क्योंकि इस मिशन से वापस आना बहुत ही मुश्किल था और उसके जिंदा लोट के आने की बिलकुल भी उमीद नहीं थी और हम दूसरी तरफ देखते हैं कि आमिर आसिव का भी बांगला देश पर काफी रास था सरकार भी उसके सामने कुछ नहीं थी इसलिए सर्जू प्लैनिंग करता है कि वो निक खान को बेवकूफ बनाएगा मतलब निक खान एमाउंट लेकर किसी भी मिशन को कम्प्लीट करती थी इसलिए वो निक खान को थोड़े से पैसे देकर एडवांस उसे बेवकूफ बनाकर वो अपना काम निकलवा लेगा और बाद में निक और उसकी टीम को मार देगा और ओवी को लेकर वापस मुंबई आ जाएगा और ठीक उसके प्लैन के अकॉर्डिंग वो निक को थोड़ा सा एडवांस दे देता है जो फीस वो लेती है और निक भी अपनी टीम को लेकर धाका पहुँच जाती है ओवी को बचाने के लिए जहांपर उसे ओवी को उस जगह से निकाल कर एक बोट पर लाना था इंडिया जाने के लिए जहांपर सर्जू उसका वेट करेगा लेकिन निक को नहीं पता था कि सर्जू उसे भी मार देगा ताकि उसे पैसे ना देने पड़े यहाँ पर पैसो की दिक्कत इसलिए आती है क्योंकि जो ओवी सीनियर था उसके सारे एकाउंट सीज हो चुके थे इसलिए वो इतना ज़्यादा पे नहीं कर पाता है निक को यहाँ पर हम देखते हैं कि टाइलर और सर्जू में काफी जमीन आस्मान का फर्क है क्योंकि एक तलफ टाइलर जब उसका बच्चा बीमार था तो उसे उस सिच्वेशन को फेस करने के लिए बिल्कुल भी गट्स नहीं थे और दूसरी तलफ सर्जू जो की अपनी जान को दा उसकी जान बचाई थी लेकिन उसने डील की ओवी के लिए 10 मिलियन की ताकि आमेर टायलर को जाने दे लेकिन टायलर भी इस भाट से खुश नहीं होता और वह उसकी बात नहीं मानता गासपर और टाइलर एक दूसरे से अग्री में करते और दोनों पर ओवी जूनियर आता है और गासपर पर गन चला कर उसे जान से मार देता है हम देखते हैं कि धाका की सिक्योरिटी आमिर ने काफी बढ़ा दी थी ताकि वहां से कोई आज आ भी ना पाए और वहां के सारे शूटर्स टाइलर के लिए धाक लगा कर बैठे थे ताकि उसे मा इमांदार रहें लेकिन उनकी गलती पर भी उनकी एक उंगली वो काट देता था टाईलर की बच्चों की साथ फाइट में टाइलर बच्चों को काफी असानी से हराता है और वहां से भाग जाता है जो बच्चा उसकी तरफ इमांदारी साबित करना चाहता था वह आमिर के पास जाता है और अपनी एक उंगली काट कर उससे सेकंड चांस मांगता है सजु ने अपने प्लैन के अकॉर्डिंग कई सारे लोगों को मार दिया था जो कि निक के टीम के थे और वो ओवी को छुड़ा कर इंडिया वापस ले जाना चाहता था लेकिन निक टैलर को कॉल करती है और सारे सिच्वेशन को एक्स्प्रेइन कर देती है लेकिन निक किसी भी हालत में ओवी जूनियर को वहाँ छोड़कर नहीं आना चाहता था और वो किसी भी कीमत पर उसे बचाना चाहता था तब एक लोकेशन सेंड करती है निक उसको और कहती है दो चेक पोस्ट पार कर एक ब्रिज मिलेगा जहां पर एक हेलिकॉप्टर उसका वेट कर रहा होगा उनको बचाने के लिए हम देखते हैं कि टाइलर और सर्जू टीम अप कर लेते हैं पहले चेक पोस्ट पर हम देखते हैं कि टाइलर सबको डिस्ट्रैट करता है और सर्जू किसी तरह ओवी के साफी जखमी था और उस पर भी स्नाइपर से वार होता है और हम दूसरी तरफ देखते हैं ब्रिज के कि निक और चौपर उनका वेट कर रहे थे जहां पर निक जनरल को मार देती है जान से अब भी फाइटिंग खतम नहीं हुई थी और सभी लोग अभी भी उनके पीछे प से नीचे गिर जाता है ताइलर जब ब्रिज से नीचे गिर रहा था तो उसकी फेस और पोजीशन को देखकर लग रहा था कि वह काफी रिलाक्स है क्योंकि वह ओवी को बचाना चाता था और उसने ऐसा ही किया और जो विजन्स उसे अब तक धुंदले दिखाए देते थे को सब क्लियर हो जाते हैं क्योंकि इस बार वो किसी भी सिच्वेशन को फेस करने से नहीं भागा और उनका डटकर सामना किया हम देखते हैं कि अब अपने घर पहुँच चुका है और जैसे ही वह स्विविंग पूल से बाहर आता है तो उसे टाइलर दिखाई देता है जो क तरह से वह टाइलर का भी बदला ले लेती है ओवी अपनी लाइफ में ना दोस्तों से खुश था ना ही अपने पिता से क्योंकि उसके पिता खुन खराबा बहुत करते थे और हर दिन वह किसी बच्चे को अनात करते थे टाइलर जब ओवी को बचा रहा था उस दौरान ओवी पानी के अंदर बिल्कुल वैसे ही बैटा था जैसे कि स्टार्टिंग में हमने लेक में बैटे हुए टाइलर को देखा था और जैसे उसे विजन्स आते थे वैसे उसे भी विजन्स आ रहे थे लेकिन अब ओवी जुनियर को जीने का मकसद मिल चुका था उसे अपनी फिल्म के डिरेक्टर सैम हार्गेर ने भी अपने एक इंटर्व्यू में क्लियर की है लेकिन दर्शकों ने अपनी इस बारे में काफी राय दी है जो कि डिरेक्टर को भी काफी अच्छी लगी है इसकी एंडिंग ही कुछ इस तरह से दिखाई गई है कि अगर आप मान ले तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजएगा ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए और हमारी इंस्टाग्राम आइडी भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तो जाए और उसे फॉलो की ताकि हमारी वीडियो के बारे में अपडेट्स आपको वहां पर भी मिलें तो कैसी लगी आपको यह मोवी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा थैंक यूश्यूश्यूश्यूश्यूश्यू